तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की। और आज का जो टॉपिक है ये फिर हम कंपेयर करने आए हैं किस दो ऐसी ब्रांचेस को जो कभी एक ही हुआ करती थी, और सच्चाई यही है। जी हाँ, केमिकल और petrochemical नाम सुना है क्या आपने? बिल्कुल सुना होगा, क्योंकि बहुत सारे अलग अलग इंस्टीट्यूशन में कुछ अच्छी ब्रांचेस भी हैं, कुछ गड़बड़ भी हैं, और इनके प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स भी बढ़ते चले जा रहे हैं, लेकिन कुछ जगह पे बड़ी समस्याएं भी होती चली जा रही है। तो इन पूरी चीज़ों को हम यहाँ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप भी चाह रहे हैं केमिकल या petrochemical ब्रांच को चुनना तो भाई ये वीडियो आपके लिए है। और दोस्तों में शेयर भी कर देना है, क्यों? क्योंकि उनका भी भला हो जाएगा। चैनल भी सब्सक्राइब करना है ताकि सारी कॉलेज कोर्सेज या करियर से जुड़ी इंजीनियरिंग से रिलेटेड जानकारी यही इसी चैनल पर आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। क्या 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 हम कंपेयर कर रहे हैं दो ऐसी ब्रांचेस को जो पहले एक ही थी। हाँ जी भैया, केमिकल से petrochemical निकल के आई। क्यों निकल के आई? क्यों निकल के आई? क्योंकि यहाँ पे स्पेशलाइजेशन पेट्रोलियम से रिलेटेड थी और आजकल हमें पेट्रोल निकालना था और अब वो कम होता चला जा रहा है। कम हो ना हो लेकिन पॉल्यूशन जरूर फैला रहा है। तो एक समस्या ये भी आती जा रही है कि यार इस चीज़ का क्या अल्टरनेट हो सकता है। इन सारी चीज़ों पे डिस्कस करेंगे। चलो शुरू करेंगे। इससे पहले पहले तो समझ लें दोनों ब्रांचेस के बारे में। petrochemical बेसिकली कौन सी ब्रांच है? इंजीनियरिंग की ऐसी ब्रांच है जो केमिकल में भी स्पेसिफिक पेट्रोलियम पे वर्क कर रही है। मतलब क्रूड ऑयल का नाम आपने सुना होगा, कच्चा तेल होता है और उस कच्चे तेल से अलग अलग प्रकार के पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स निकाले जाते हैं, है ना, जिसमें गैसोलीन और ये वो फलाना डिमाका पेट्रोल डीजल वगैरह सब होते हैं, होते हैं ना। तो उन सब पे कैसे वर्क किया जाए, ये ये पूरी ब्रांच आपको बताती है कि किस हाँ प्रकार से आपको चीज़ों को अलग अलग स्पेसिफाई करके उसको प्योरीफाई करना है, निकालना है, एक्सट्रैक्ट करना है, सारी चीज़ें आप उसको देख सकते हैं। ये कौन सी ब्रांच है? petrochemical ब्रांच है। और केमिकल ब्रांच में कोई स्पेशलाइजेशन नहीं है। केमिकल में हर कोई केमिकल की बात चल रही है, यानी हर एक केमिकल बनाने का काम, हर प्रकार के केमिकल को हाँ देखने का, समझने का, समझाने का सारा काम किसका है? केमिकल ब्रांच का है। तो स्पेशलाइजेशन यहाँ पे अलग कौन सी हो गई? petrochemical हो गई। और ये अब एक अपनी अलग ब्रांच के तौर पर छाप बना चुके हैं, ठीक। सो इन दोनों को आपको समझना है, इसमें कैसे क्या किसी भी चीज़ को डिस्टिल करना है, क्रैक करना है और क्या करना है, ये केमिकल का काम है। चलो कैसे जा सकते हैं, तो सबसे पहले ट्वेल्थ क्लास पास करनी है, वो तो बेसिक क्राइटेरिया है ही। पीसीएम होना चाहिए, पचास प्रतिशत के मार्क्स हो। कई बार मार्क्स अलग अलग भी हो सकते हैं, साठ, पैंसठ, सत्तर, पचहत्तर परसेंट तक भी जा सकते हैं, तो डिपेंड करता है, अच्छे परसेंट लेके आइए ट्वेल्थ में, बढ़िया रहेगा। फिर आप जाएंगे, एलिजिबल होंगे अलग अलग Entrance Examination के लिए, नेशनल, स्टेट और यूनिवर्सिटी टाइप के कुछ Entrance Examination है, उसके बेसिस पे एडमिशन आपको मिलता है। अच्छे मार्क्स लाने पे क्या होगा, अच्छे इंस्टीट्यूट आपको मिल सकते हैं और ब्रांचेस वगैरह भी मिल सकती हैं यहाँ पे, समझ पा रहे हैं। तो ये ऑप्शंस हैं कुछ, JEE mains, advance, GATE eight, तो ये अलग है। गेट मतलब आप मान सकते हैं पीजी के लिए आपको लगता है, ये यूजी के लिए गेट बहुत कम यूज होता है। बिटसेट हो गया, एमएचटी बिटसेट, ये पर्टिकुलर बिट्स पिलानी के जो बिट्स इंस्टीट्यूट है उनके तीनों कैंपस के लिए, एमएचटी सीटी स्टेट टाइप की काउंसलिंग, उनके एग्जाम होगा महाराष्ट्र वाले बच्चों के लिए। के सी ई टी ये आपके लिए हो जाएगी कर्नाटका को लेके, कर्नाटका के बच्चों के लिए, ठीक है, कॉमन Entrance Examination. ये सब अलग अलग ऑप्शंस हैं, इनके बेसिस पे आप एडमिशन ले सकते हैं, जहां से बिलोंग कर रहे हैं या जहां जाना चाह रहे हैं, ये ऑप्शंस आपको हैं। और उसके बाद आपको ब्रांच वगैरह चुननी है। तो इसमें आपको पता है कि हम स्टार्ट कर रहे हैं Under graduation course, UG courses कहलाते हैं। इसके बाद ऑप्शन आपके पीजी और पीएचडी के भी हो सकते हैं अगेन, लेकिन हमें शुरुआत यहीं से करनी होगी। चार साल का ये प्रोग्राम रहेगा, बी या बीटेक टाइप की आपको कोर्सेज की डिग्री मिल सकती है, ठीक है, उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन से। अब यहाँ एलिजिबिलिटी हमने डिस्कस कर ही ली है कि क्या होगी, अलग-अलग एलिजिबिलिटी अलग-अलग एग्जाम के लिए हो सकती है, ठीक है। आगे की बात करें, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो है फीस स्ट्रक्चर। फीस स्ट्रक्चर इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि हर कोई अफोर्ड कर सकता है, कुछ नहीं भी कर सकता है, ये डिपेंड करता है आप किस कैटेगरी से या किस जगह से बिलोंग करते हैं। सो अगर आपको भी ये समस्या है फीस वगैरह क्राइटेरिया को लेके कि मेरे लिए क्या बेस्ट होगा, मेरी प्रोफाइल पे नीचे फॉर्म है जिसको फिल करना है और डिटेल्स वगैरह आपको मिल जाएगी। यहाँ अगेन ये कोर्सेज टू कोर्सेज वेरी करता है, कॉलेज टू कॉलेज वेरी करता है कि फीस क्या होगी। ऑन एन एवरेज हम देखें तो दो, दो से ढाई लाख रुपए तक की फीस स्ट्रक्चर आपको मिल जाने वाला है दोनों ब्रांचेस के लिए। टॉप कॉलेजेस हमने बात करी ली, अच्छे अगर एडवांस वगैरह में अच्छे मार्क्स आ गए, आई आई टीज भी मिल सकता है, एन आई टीज मिल सकते हैं, ट्रिपल आई टीज हो सकते हैं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन और अच्छी यूनिवर्सिटीज भी मिल सकती हैं, ठीक है भाई। अब चार साल हमने लगाए, उसके बाद हमें रिटर्न क्या मिलने वाला है एज अ प्लेसमेंट की रिकॉर्ड, सैलरी वगैरह, तो तीन चार लाख के पैकेजेस आपको यहाँ पे मिल जाने वाले हैं दोनों ब्रांचेस। तो ठीक है, बहुत अच्छे तो नहीं है लेकिन हाँ बढ़िया है, क्या कर सकते हैं। मीनिंग की बात करें पेट्रोकेमिकल में हमने डिस्कस कई बार किया है कि पेट्रोकेमिकल में क्या है, पेट्रोलियम से रिलेटेड, हाँ उसके एक्सट्रैक्शन से रिलेटेड और सारी चीज़ों को लेके यहाँ पढ़ाई कराई जाती है, इंजीनियरिंग कराई जाती है, तो वो पेट्रोकेमिकल हो। और chemical engineering में सारी की सारी केमिकल्स को लेके जो आपने केमिस्ट्री पढ़ी है ना, उससे रिलेटेड हर प्रकार के केमिकल में कैसे क्या वर्क करना है, कहाँ क्या होता है, वो सारे कमर्शियल इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए, प्रोडक्शन के लिए ये इंजीनियरिंग आपको पढ़ाई जाती है, chemical engineering कहलाती है। ठीक है भैया, क्लासिफिकेशन की बात करें तो यहाँ petrochemical engineering के क्लासिफिकेशन को केमिकल स्ट्रक्चर के तौर पे अलग-अलग ओलेफिन्स बोल सकते हैं, एरोमेटिक्स बोल सकते हैं और सिंथेटिक गैस के रूप में अलग-अलग स्पेशलाइजेशन इसके पेट्रोकेमिकल में मिल जाएंगे। फिर भैया बात chemical engineering की करें तो केमिकल रिएक्शन प्लांट डिजाइन करना, प्रोसेस डिजाइन, ट्रांसपोर्ट फेनोमेना वगैरह ये आपकी स्पेशलाइजेशन में हो सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग काम आपके होते हैं। एक पेट्रोल निकालने के लिए बहुत सारे काम चलते हैं। कोर सब्जेक्ट क्या होंगे, तो कोर सब्जेक्ट दोनों के लगभग बेसिक तो वही है, बाकी कोर सब्जेक्ट में chemical engineering, heat transfer, optimization, petrochemical का इंट्रोडक्शन और जियोलॉजी, उनकी जियोलॉजी कहाँ पाए जाएंगे, कैसे पाए जाएंगे, क्या ऑप्शंस हैं, ग्राफिक्स वगैरह सारी ये आपको फ्लूइड सॉइल, फ्लूइड ऑपरेशंस वगैरह आपको petrochemical engineering में पढ़ने होंगे। वही मैकेनिकल, माफ़ी चाहूँगा, chemical engineering में आप thermodynamics, chemical reactor, mathematics, chemistry और इंजीनियरिंग लैब की प्रैक्टिस वगैरह कैसे क्या सारी चीज़ों को, केमिकल्स को जनरेट करना, उनको काबू में करना, उनके सारी चीज़ों को, तौर तरीकों को ध्यान में रखना, प्रॉपर्टीज़ को ध्यान रखना, ये सब सिखाया जाएगा आपको chemical engineering में। यहाँ स्कोप क्या है?
तो स्कोप देखो यार, यहाँ बताऊं मैं पेट्रोकेमिकल में तो पेट्रोलियम वैसे दिन प्रतिदिन कम होता चला जा रहा है, ऐसा बोला जा रहा है। दूसरा ये क्या करता है, पोल्यूशन भी फैलाता है। तो जैसे जैसे लोग जागरूक होते चले जा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि यार हम एटलीस्ट एनवायरनमेंट को थोड़ा सा साफ स्वच्छ रखने में भूमिका निभा पाएँ, तो इनका स्कोप थोड़ा कम होता चला जा रहा है। लेकिन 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 ऐसा नहीं है कि तुरंत ही खत्म हो जाएगी कोई भी चीज़, अभी समय लगेगा पर्याप्त। तो अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जो बच्चों को हायर कर रही हैं, इस फील्ड के स्पेसिफिक बच्चों को, और अच्छे अच्छे पैकेजेस पे भी वर्क कर रही हैं, ठीक है। दूसरा chemical engineering, तो केमिकल्स तो हम बताएं हर इंडस्ट्रीज में लगते हैं, हालांकि इनके साथ भी वही है कि ये भी क्या करते हैं, एनवायरनमेंट को हार्म पहुंचाते हैं अलग अलग प्रकार से। तो इनके लिए भी सरकार अपने आप में कोशिश कर रही है कि इनको कम किया जाए पोल्यूशन से रिलेटेड। तो दूसरे ऑप्शन अल्टरनेट्स वगैरह ढूंढने के लिए भी केमिकल इंजीनियर्स को लाया जा रहा है। नारकोटिक्स वारकोटिक्स केमिकल ही तो हैं, तो वो सारी चीज़ें। जॉब प्रॉस्पेक्ट्स में आप देखें, petrochemical engineering में आप देखेंगे तो पेट्रोलियम इंजीनियर बन सकते हैं, ऑपरेशन मैनेजर बन सकते हैं, engineering services से related oil and gas extractor जो एक्सट्रैक्ट कर देते हैं सारी चीज़ों को, पेट्रोलियम और कोल प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने का काम कर सकते हैं, ये पेट्रोकेमिकल में जाएगा। वही केमिकल में आप देखेंगे process engineer, product engineer, project manager और प्लांट हेड इत्यादि डिजाइनर से रिलेटेड क्वेश्चन, मतलब अलग अलग प्रोफाइल आपको मिल सकते हैं। तो ये ऑप्शंस हैं आपके दोनों के दोनों। इंजीनियरिंग में टॉप रिक्रूटर आप देखेंगे तो पेट्रोकेमिकल में सारी ऑयल एंड गैस से रिलेटेड जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो आपके एज अ रिक्रूटर वर्क करने वाले हैं, चाहे एस आर ऑयल हो, एलिवेशन हो, हेलीबर्टन हो, ऑयल एंड ONGC जिसको बोलते हैं, है ना, गेल हो, डायरेक्ट पेट्रोलियम हो, ये सब आपको लेके अच्छे अच्छे पैकेज पाएंगे। पंद्रह पंद्रह दस बारह चौदह ऐसे पैकेजेस लेके जाती हैं, सच्चाई है ये, बिल्कुल स्टार्टिंग लेवल का है, ठीक। दूसरा chemical engineering में भी आप जाएंगे तो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस आपको लेके जाते हैं, या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन सबसे पहले लेके चली जाती है, फिर narcotics department, SR group, Bharat petroleum, Wipro pro, ये सब आपको इसमें एज अ रिक्रूटर वर्क कर देंगी और अच्छे पैकेजेस पे लेके जा सकती हैं। और ये सारी जानकारी थी हमारी पेट्रोकेमिकल और chemical engineering से रिलेटेड जो आपको चाहिए थी। मुझे लगता है सारे डाउट्स आपके क्लियर हुए होंगे। अदरवाइज अगर कोई जानकारी अभी बची हो और आपको लगता है आपकी प्रोफाइल पर बेस्ट क्या हो ये हम बताएं, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म मिल जाएगा जिसको फिल करिए और डिटेल्स वगैरह आप वहां से ले सकते हैं। तो मिलेंगे अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.